अमेरिकन इंटेलिजेंस कम्युनिटी की एनुअल थ्रेट असेसमेंट रिपोर्ट आई जो कि अमेरिकी संसद के सामने यानी कि कांग्रेस के सामने पेश की गई और उसमें Office of Director of National Intelligence जिसे बोलते हैं ओ डी एन आई, उसने बोला कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की लीडरशिप में इंडिया पाकिस्तान से किसी भी खतरे को या किसी भी परसीव्ड खतरे को, मतलब इंडिया को लगता है यहां से खतरा आ सकता है उस पर, या किसी भी आतंकी हमले को या कश्मीर में कोई भी गड़बड़ फैलाने पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लीडरशिप में एक अटैक यानी कि हमला पाकिस्तान पर हो सकता है। और ये इस, इस हमले के, इंडिया के इस हमले के चांसेस पिछली किसी भी गवर्नमेंट से ज़्यादा हैं। ये अमेरिकन इंटेलिजेंस की रिपोर्ट है और उन्होंने ये भी बोला, मैं एग्जैक्ट वर्ड बोलता हूँ, the crisis between India and Pakistan are of particular concern because of the risk, however low, however low मतलब कम ज़रूर है, लेकिन of an escalatory scale, escalatory cycle between two nuclear armed states. Pakistan has a long history of supporting anti-India militant groups. इस, इस, अ, रिपोर्ट में माना गया है कि पाकिस्तान लंबे टाइम से एंटी इंडिया मिलिटेंट ग्रुप्स को सपोर्ट करता रहा है। Under the leadership of Prime Minister Narendra Modi, uh, India is more likely than in the past to respond with military force to perceived or real Pakistani provocations. मतलब इंडिया अपनी जोर का, इंडिया अपनी आर्म्ड फोर्सेस का, इंडिया एयरफोर्स का, नेवी का और, अ, आर्मी का यूज़ ज़्यादा कर सकता है, इन द सेंस के, अ, इसके चांसेस ज़्यादा हैं प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के अंडर कि इंडिया अपनी इस, अ, फोर्स का यूज़ करे in relation to previous governments. और and each side's perception of heightened tensions raises the risk of conflict with violent unrest in Kashmir or a militant attack in India being potential flashpoints. मतलब ये फ्लैश पॉइंट्स हैं, इंडिया में कोई भी अटैक हो या कश्मीर में कोई वायलेंट, अ, कोई वायलेंस हो, वायलेंट अनरेस्ट वर्ड यूज किया गया है, तो ऐसी चीज़ों पे इंडिया, अ, या प्रधानमंत्री मोदी की सरकार हमला कर सकती है सीधे पाकिस्तान पर। इंडिया चाइना के बारे में इन्होंने बोला कि अमेरिका को इंटरवेंशन करनी पड़ सकती है। India and China relations between New Delhi, uh, and Beijing will remain strained in the wake of lethal clashes in 2020, the most serious in the decades. We assess that the expanded military posture by both India and Pakistan along the disputed border elevates the risk of armed confrontation between the two nuclear powers that might involve direct threats to US persons and interests and calls for US intervention. Clearly लिखा हुआ है। साथ में previous standoffs have demonstrated that persistent low level friction on line of actual control has the potential to escalate swiftly. मतलब कोई भी फ्रिक्शन है वो स्विफ्टली बड़े आराम से बड़े लेवल पे बन सकती है खतरा था। जिस तरीके का जो रिएक्शन था बालाकोट स्ट्राइक, वो प्रीएम्प्टिव एयर स्ट्राइक ही थी और जैश ए मोहम्मद के कैंप पे थी, और इस तरीके की और एयर स्ट्राइक्स की तरफ इंडिकेट किया है। अमेरिकन इंटेलिजेंस मानती है कि प्राइम मिनिस्टर मोदी और ऐसे अटैक कर सकते हैं और ऐसे हमले कर सकते हैं पाकिस्तान के अंदर घुस के, अगर पाकिस्तान की तरफ से प्रोवोकेशन आता है तो। बालाकोट के बाद से पाकिस्तान ने ऐसी हिमाकत दोबारा की तो नहीं है, लेकिन अमेरिकन इंटेलिजेंस बड़ी सटीक रिपोर्ट देते हैं। उन्होंने ये बोला कि अगर दोबारा होता है तो बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि प्राइम मिनिस्टर मोदी फिर आउट ऑफ द वे जा कर के फिर हमला करें, और हमले के बाद आ, ये पोटेंशियल फ्लैश पॉइंट बन सकता है। ऐसी चीज़ों पे अमेरिकन इंटेलिजेंस अपने व्यूज़ रखे। इसमें इकतीस पेज का है, हर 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 कंट्री के बारे में व्यूज़ हैं इस पर, ताइवान पे भी हैं, चाइना ताइवान पे भी, उसे भी एक फ्लैश पॉइंट बताया गया है, साथ में और दूसरे कंट्रीज़ पे भी है, पाकिस्तान इंडिया के भी हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा जो उन्होंने एम्फेसिस दिया है वो इंडिया चाइना, एक एक पैराग्राफ ही सही, क्योंकि अभी इस समय तो लड़ाई चल रही है यूक्रेन की, सबसे ज़्यादा उन्होंने जो स्ट्रॉन्ग वर्ड्स यूज़ किए हैं वो इंडिया चाइना पे किए हैं कि अमेरिका को इसमें इंटरवेंशन की कॉल्स आ सकती हैं और हो सकता है करना पड़े। दूसरा उन्होंने ये भी बोला न्यूक्लियर आर्म स्टेट्स के बीच में फ्लैश पॉइंट है इंडिया पाकिस्तान, और प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जिनको इतना स्ट्रॉन्ग लीडर बताया कि ये बाहर जा करके हमला कर सकते हैं। इंडिया और चाइना के बीच में भी हज़ारों ट्रूप्स मूव हो गई हैं, वहाँ पे हैवी आर्टिलरी लगी हुई है, मिसाइल्स लगी हुई हैं बॉर्डर पे। तो इसका मतलब इसका मतलब प्राइम मिनिस्टर मोदी अपने ईस्टर्न फ्रंट पे या जैसे बोले कि नॉर्दर्न फ्रंट पे भी कहीं झुकते तो नहीं दिख रहे हैं, बहुत स्ट्रॉन्ग एक्शन लेते दिख रहे हैं। और अमेरिका को ये बात बहुत क्लियर पता है कि मोदी झुकने वाले तो नहीं हैं, मोदी कहीं आ, बहुत जिसे बोलते हैं बहुत स्ट्रॉन्ग एक्शन लेने वाले प्राइम मिनिस्टर हैं।